हेलो एस्पिरेंट्स, राहुल धाकड़ की तरफ से NDA Adda247 में आप सभी का स्वागत है। आज का ये बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। Ministry Of Defence ने, रक्षा मंत्रालय ने 2023 के लिए बम्पर वैकेंसी का अनाउंसमेंट कर दिया है। जितने भी हमारे टेंथ या ट्वेल्थ पास हमारे एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है। Ministry Of Defence में अगर आपकी नौकरी लगती है तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती। अब बात करते हैं कि किस तरह की वैकेंसी होने वाली है। पहली बात तो ये recruitment directly from Ministry Of Defence है। लोअर डिविजनल क्लर्क एलडीसी के लिए ये वैकेंसी आई है आपकी। 119 पोस्ट लगभग आई है, कैटेगरी वाइज आई है। यहां पर आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 18 से 25 साल के बीच में आपका एज ग्रुप है, आपका 18 से 25 साल में भी दो कैटेगरी है, एक टेंथ पास और एक ट्वेल्थ पास, राइट। तो आप दोनों ही सेक्शन में आप अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ में भी और ट्वेल्थ में भी। अगर आप जिस तरह भी एलिजिबिलिटी बन रही है आप लोग की, जो पे स्केल है वो 19,900 से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक के बीच में है। कैटेगरी वाइज ये बटी हुई है। आपको मैं नंबर ऑफ पोस्ट भी बता दूंगा वैसे तो, लेकिन आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि 4 मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ एंड ट्वेल्थ की आपके पास इक्विवेलेंट कोई सी भी आपके मार्कशीट अप्लाई कर सकते हैं। Ministry Of Defence भर्ती 2023 एलडीसी आपको टाइप करना है। अगर आप चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट cmepune.edu.in में जाकर इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड इसका है। आप लोगों को बता दूं कि ये ग्रुप सी पोस्ट के लिए आपका ये जो अनाउंसमेंट आया है, नोटिफिकेशन आया है, ग्रुप सी पोस्ट के लिए आया है। और मल्टीपल, इसमें मल्टीपल पोस्ट वाइज डिटेल्ड इसमें आपको पूरा ब्यौरा दिया हुआ है। अकाउंटेंट की है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की है, सीनियर मैकेनिक की है, मशीन माइंडर की है, बहुत सारी मल्टीपल पोस्ट है। आप इसको देख सकते हैं अच्छी तरह से, राइट। बहुत सारी इसमें मल्टीपल पोस्ट के लिए वैकेंसी है, वो कंप्लीटली आप पे डिपेंड करती है। और ये आपने कई बार एसएससी में भी एक बार ये वैकेंसी देखी होगी। इसका नाम है मल्टीटास्किंग स्टाफ, एमटीएस। एसएससी में भी इसकी बहुत डिमांड, बच्चे बहुत वेट करते हैं, बहुत ज़्यादा तैयारी होती है एसएससी। और इसमें जो थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि एसएससी में टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3 बहुत सारी इसमें टीयर्स होते हैं, बहुत सारे लेवल होते हैं। उसके बाद जब वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी के लिए भी बच्चा जाता है, उसके बाद भी कंफर्म नहीं होता है कि उस बच्चे का सिलेक्शन वहां पे हो रहा है कि नहीं हो रहा है एमटीएस में, राइट। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर कंपैरेटिवली लेस थोड़ा सा कंपटीशन है, क्योंकि अवेयरनेस के कारण बहुत सारे बच्चे इसमें नहीं जा पाते। और एसएससी में तो क्या है कि गिद्ध की तरह बैठे रहते हैं एस्पिरेंट कि वैकेंसी आएगी और हम उसमें अप्लाई करेंगे। तो आप इसको बहुत ही पॉजिटिवली इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उसमें सिलेक्शन होने के तरीके भी बहुत ज़्यादा है, राइट। इसमें ऑप्शन भी बहुत ज़्यादा है, परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा है, राइट। अप्लाई आपको ऑनलाइन ही करना है, मेल और फीमेल दोनों ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी मैंने आपको पहले ही बता दी है। एप्लीकेशन फॉर्म फी आपको पता है कि Ministry Of Defence में क्या होती है, राइट। वही यहाँ पे Ministry Of Defence में वो है। और आपको सिंपल अपने नेट बैंकिंग के थ्रू इस पर काम करना है, राइट। मेल और फीमेल दोनों के लिए, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो कृपया करके इसको अप्लाई जरूर करें। एज लिमिट मैंने बताई थी आपको 18 से 27 साल लगभग लगभग जाएगा। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 18 से 33 साल है।
आपको जो कैटेगरी में है उसमें आपको रिलैक्सेशन भी मिला हुआ है। और आपकी डेट देख लीजिएगा आप लोग अच्छी तरह से कि जो डेट यहाँ तक आपकी 2022 की 21 अक्टूबर तक की जो डेट है वो यहाँ पे वैलिड रहेगी। एज रिलैक्सेशन भी अच्छा खासा दिया हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। तीन साल ओबीसी के लिए, एस सी के लिए पाँच साल के लिए एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। तो एक बहुत ही ड्रीम जॉब आपके लिए हो सकती है दोस्तों। टेंथ और ट्वेल्थ में अगर आपका ड्रीम है गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन करना तो एक अलग बात होती है, लेकिन उसके ऊपर अगर आपको Ministry Of Defence में एक जॉब मिल जाती है, पहली बात तो ministry of defence central job आपको दे रहा है, तो इससे बेटर कोई भी ऑप्शन फिलहाल मेरे को लगता नहीं कि हो सकता है। तो फैसला आपके हाथ में है, बस जो आपकी डेट्स हैं वो याद रखिएगा। लास्ट डेट आप बिल्कुल भूलेगा मत, चार मार्च है। Apply as soon as possible. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही बहुत सारे अपडेट के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए and yes, share the video. जय हिंद।